हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं BJA और INB के बीच में जो अगला मैच होने वाला है टी टेन सीरीज का। दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी जानकारी आपको मिलेगा। BJA और INB की टीम ने अभी तक इस टूर्नामेंट के जितने भी मैचेस खेले हैं सारे मैचेस को यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे और आपको बताएंगे कि कौन से बल्लेबाज पूरी इस टूर्नामेंट में ओपन करा है, कौन से बल्लेबाज फर्स्ट राउंड पे खेल रहे हैं, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर्स यहाँ पे दोस्तों कंप्लीट दो ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, किसे कैप्टनसी के लिए लेना सही रहेगा, किसे वाइस कैप्टनसी के लिए ट्राई कर सकते हो, सारे डिटेल्स आपको मिलेगा। दोस्तों आपको बेस्ट रिजल्ट के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी है आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन से बेहतरीन टीम बना पाओ। चलिए हम लोग अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना भाइयों, और चैनल पे अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि आने वाले मैचेस का भी आपको इसी प्रकार इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगा। दोस्तों अगर इस मैच का फाइनल टीम आपको चाहिए तो एक बार टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना, इस मैच का फाइनल टीम आपको वहीं मिलेगा। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा। ये जो मैच है कोटमा वाल ग्राउंड पे मुकाबला होगा। यहाँ का पिच कंडीशन अगर आप देखेंगे तो बल्लेबाजों के लिए काफ़ी बढ़िया पिच रहा है दोस्तों, लेकिन कुछ बॉलर्स ऐसे हैं जो कि कंटिन्यू यहाँ पे विकेट निकाल रहे हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे बीजेए के जो टीम हुआ था, मैच हुआ था दोस्तों, तीन मैच में एक ही मैच विन करा है, दो मैच लॉस करते हुए आए हैं। और INB की टीम ने चार मैच में दो मैचेस विन करा है और दो मैच लॉस करते हुए आए हैं। देखो दोनों ही टीम ना मतलब एक ही स्थिति में है, ज़्यादा ऐसा नहीं कि आपको यहाँ पे वन साइडेड मैच देखने को मिलेगा। BJA के जो टीम है दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं तो BJA के जो टीम है, सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं INB की टीम के बारे में, क्योंकि ये, ये यहाँ पे मैंने टॉप में लिखा है। ये जो है ना दोस्तों, यहाँ पे एरिस्टो लकअप जो कि टीम के आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। पूरे टूर्नामेंट में साठ रन बना के एक विकेट निकाले हैं। पहले मैच में तेरह रन कोई विकेट नहीं मिला, फिर सोलह बना के एक विकेट, फिर इकतीस रन। बहुत बढ़िया प्लेयर है, दो बार गेंदबाजी भी करेंगे, टीम को ओपन भी करते हैं, तो ये आपके लिए बेस्ट से बेस्ट ऑप्शन रहेगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी आप इनको ले सकते हैं। बाकी प्रकाश मिश्रा जो कि टीम के कैप्टन है, पूरे टूर्नामेंट में दोस्तों बार यहाँ पे एक रन बना के एक विकेट निकाले, फिर बीस रन बनाए, इसमें कोई विकेट नहीं मिला, फिर सिक्सटी सेवन रन। दोस्तों यहाँ पे अट्ठानवे रन बना के एक विकेट निकाला है, ये भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेगा क्योंकि कैप्टन ने अच्छा रिस्पॉन्सिबिलिटी अभी तक देखने को मिला है, तो इन दोनों को जरूर ट्राई करना। रोहित धीमन की बात करते हैं, ये थर्ड डाउन पे खेलेंगे। पहले मैच में फ्लॉप रहा, दूसरे मैच में एक विकेट निकाला है, पूरे सीरीज में आठ रन बना के एक विकेट निकाला, ये भी एक अच्छा चॉइस रहेगा। बाकी क्रिस वेबस्टर की बात करते हैं, टीम के सेकंड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच में बीस रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहा लगातार मैच में आप देख सकते हैं, तो इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है, इनको भी ट्राई कर सकते हैं। स्टार्टिंग के जो चार प्लेयर है, ये चारों के चारों आपके टीम में होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बाकी सूरज नेगी का रिकॉर्ड इतना कुछ खास नहीं है, इनको ड्रॉप कर सकते हैं, फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे। जेमी बैटन की बात करते हैं, पहले मैच में फोर्थ राउंड पे खेलते हुए बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो अभी तक मतलब इनको विकेट नहीं मिला है। आप देख सकते हैं यहाँ पे पहला मैच भी फ्लॉप रहा है, दूसरे मैच में इनको विकेट नहीं मिला है और लास्ट मैच में बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला है, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं।
बाकी गंग गंगदीप सिंह की बात करेंगे, पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में भी फ्लॉप रहा है, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हैं। और लास्ट जितने खिलाड़ी हैं ना, तीन से चार खिलाड़ी, सारे के सारे को आप ड्रॉप करो, क्योंकि काफ़ी लेट बैटिंग करते हैं, छः सात नंबर पे खेलने के लिए आएंगे, तो आप ड्रॉप कर सकते हैं। तो ये रहा दोस्तों यहाँ पे I N B का रिकॉर्ड। आपको ऑलमोस्ट सेम बैटिंग ऑर्डर आपको इस मैच के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो आपको जो भी इंपॉर्टेंट लग रहा है, जैसे मैंने आपको कहा था तीन से चार, कम से कम इस इस टीम से चार से पाँच खिलाड़ी को तो ज़रूर ट्राई करना, जो आपको आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों आपकी टीम में रहना। BJA की जो टीम है फ्रेंड्स, यहाँ पे उस्मान हैदर जो कि टीम के कैप्टन है, विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे। पहले मैच में आठ रन, फिर सोलह रन, फिर नौ रन स्कोर करा। ये टीम के ओपन करेंगे, जरूर ट्राई करना। अयाज भट्टी जो कि टीम के ओपन करते हैं, पहले मैच में फ्लॉप रहा, दूसरे मैच में ग्यारह, फिर यहाँ पे नौ रन स्कोर करा है। तो इनको देख लीजिए यहाँ पे, इनको अगर आप लेना चाहते हो तो जीएल में ट्राई करना, मेरे हिसाब से तो जीएल के लिए एक अच्छा चॉइस रहेगा। बाकी सुफियान सलीम फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पूरे सीरीज में 91 रन बना के पांच विकेट निकाला है, कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा ये, देख सकते हैं। हाफ सेंचुरी पहले मैच में लगाया था, पूरे सीरीज में काफ़ी बढ़िया इन्होंने खेला है। बाकी अयाज जो है टीम के थर्ड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच में सत्रह, फिर दस रन, फिर बाईस रन, टीम के थर्ड राउंड पे खेलने के लिए आएंगे। मोहम्मद अफजाल पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में एक विकेट निकाला, ये भी टीम के काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहा है। उस्मान अरीफ ये टीम के सेकंड राउंड पे खेलेंगे, दो ओवर तक गेंदबाजी भी करेंगे, चालीस रन बना के पाँच विकेट निकाला, ये बल्लेबाज बहुत स्ट्रांग है जो कि सेकेंड राउंड पे खेलते हुए आपको दिख जाएंगे, तो इनको ट्राई करो। बाकी कमरन का रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं है, फोर्थ राउंड पे खेलेंगे तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी फराग रसूल जो कि दोस्तों पहले मैच में एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, ये भी टीम के मेन गेंदबाज है और एज ए बॉलर इनको जरूर पिक करना, जो टीम की काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करता है। तीन तीन विकेट एक एक मैचेस में इन्होंने लिया है, आप देख सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये बेटर रहेगा। आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर ले, थोड़ा सा यहाँ पे मेरा मिस्टेक है जो कि पहले मैच में एक और यहाँ पे तीन चार दो छः और दो आठ, यानी कि आठ विकेट इन्होंने अपने नाम किया है। आप समझ सकते हैं बहुत बढ़िया गेंदबाज है। बाकी इनको ड्रॉप करो। जाहिद अशराफ जो कि पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में फ्लॉप रहा है, मतलब चारों मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन फिर भी दो दो ओवर ये गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। इस हिसाब से ये भी अच्छे बॉलर हैं क्योंकि कंप्लीट ओवर गेंदबाजी कर रहे हैं और इकोनॉमी भी कुछ मतलब ज़्यादा ख़राब नहीं है, तो मेरे हिसाब से इनको ले सकते हैं। बाकी वसीम अब्बास पहले मैच में फ्लॉप, दूसरे मैच में दो विकेट, फिर तीन विकेट, ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करा है, इनको ले सकते हैं। और वहीद अनुजुन की बात करेंगे, तीन मैच खेला है, तीनों मैच में फ्लॉप रहा है, पहले मैच में सोलह रन, बाकी के दोनों मैच में फ्लॉप रहा है, आप देख सकते हैं, तो इनको ड्रॉप कर सकते हो। तो ये है दोनों ही टीमों का record, almost same batting order आपको इस मैच के अंदर देखने को मिलेगा भाइयों। यहाँ पे जो आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है आप उनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। बाकी कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे अपने टीम में जिसे ट्राई करना है मैं आपको बता दूँ, कैप्टनसी के लिए पी मिश्रा सबसे बेस्ट रहेगा दोस्तों, और एम एम उस्मान को अपने टीम में वाइस कैप्टनसी के लिए ले सकते हो। बाकी आर धीमान और डब्ल्यू अब्बास, ये मैंने चार ऑलराउंडर जो ट्राई करा है ना, दो दो दोनों टीम के तरफ से मैंने खिलाड़ी को अपने टीम में ले रखा है, जो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा दोस्तों, जरूर से जरूर पिक करना। ये चारों के चारों बेस्ट ऑप्शन रहेगा जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। जी सिंह, एस सलीम और यहाँ पे क्यू याज, ये बैटिंग में सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा जो टीम के टॉप ऑर्डर पर खेलते हैं। मैंने आपको डिटेल्स दे रखा है, उसके हिसाब से अगर आप चाहें तो थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं।
You Haider का भी रिकॉर्ड आपके सामने है। यहाँ पे दोस्तों लोकअप को मैं ट्राई करूंगा, एफ रसूल और यहाँ पे दोस्तों शाहजादी टीम के ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, तीनों के तीनों दो दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, तो ज़रूर ट्राई करना। इस टीम को फिलहाल आप लोग सेव कर लो दोस्तों और लाइनअप का वेट करना। इस मैच का जो फाइनल टीम है मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। जिसने ज्वाइन नहीं करा है इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आप आसानी से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।